जय माता दी, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी पूर्णमासी का व्रत किस तरह से करना चाहिए, कथा किस टाइम करना चाहिए, व्रत में दिन में क्या खाना चाहिए और उद्यापन कैसे करना चाहिए। साल की जो बारह पूर्णमासी होती हैं उनकी पूजा और शरद पूर्णिमा की स्पेशल पूजा किस तरह से करनी चाहिए। अगर आप पहली बार व्रत कर रहे हैं तो आपको किस तरह से पूजा करनी है वो मैं सारा आपको आज बताऊंगी। तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। पूर्णमासी के व्रत में सत्यनारायण भगवान की विशेषकर पूजा होती है श्री हरि की, और शाम को चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है। लेकिन शरद पूर्णिमा की जो पूजा होती है उसमें वह लक्ष्मी माता की भी पूजा की जाती है। तो पूर्णिमा के दिन विशेषकर भगवान श्री हरि की पूजा करें और चंद्रदेव जी को पूजें। जो स्त्री पूर्णमासी पूरे बारह महीने की पूर्णमासी का व्रत करती हैं या फिर साल की बड़ी बड़ी पूर्णिमाओं के व्रत करती करना चाहती हैं, या जो एक साल में का उद्यापन का पूरा अनुष्ठान करने का संकल्प ले लेती हैं कि मैं बारह पूर्णिमा करूंगी या चौबीस करूंगी, पच्चीस करूंगी, तो वो किस तरह से संकल्प लेती हैं और अपनी मनोकामनाओं को पूरी करती हैं, किस विधि से पूजा करती हैं, मैं आपको बताऊंगी। इस व्रत को भगवान श्री हरि को पंचामृत और पंजीरी का प्रसाद चढ़ाना होता है। चंद्रदेव भगवान को खीर का प्रसाद चढ़ाना होता है और प्रसाद में पंचमेवा और केसर जरूर मिलाना चाहिए। अगर आप खीर बना रहे हैं तो सादा खीर कभी नहीं बनानी चाहिए, आप उसमें पंचमेवा डालें या आप उसमें केसर डालें। शरद की पूर्णिमा के दिन खीर को रात में चंद्रमा की रोशनी में चलनी से ढककर रख देना चाहिए और सुबह इसका प्रसाद भगवान को अर्पण करना चाहिए। फिर परिवार सहित इसको जीम लें। खीर काउ मिल्क में बनानी चाहिए और उसमें घी भी डालना चाहिए। खीर इस दिन किसी बूढ़े ब्राह्मण को भी खिला सकती हैं आप, दान में दे सकती हैं, उससे आपको असीम पुण्य की प्राप्ति होगी। जिस दिन ब्राह्मण को भोजन खिलाना हो उसको कोटि कोटि प्रणाम मिलता है। तो जो लोग इसमें ब्राह्मण के दिन भोजन कराते हैं उनको बहुत दान की प्राप्ति होती है। व्रत वाले दिन सुबह में स्नान आदि कर लें और फिर पूजा कर लें। पंजीरी का पंचामृत का भोग बना लें और सत्यनारायण भगवान की कथा करें। आपको कथा शाम के टाइम करनी होती है और दिन में आपको व्रत रखना होता है। पूजा करने के बाद छोटा सा हवन भी ज़रूर करें और रात को चंद्रमा को अर्घ भी ज़रूर देना चाहिए। उसके बाद आपको भोजन करना होता है। दिन में आप दूध, फल, जूस, मेवा इस तरह से खा सकते हैं अगर आपसे नहीं रहा जाता है तो, लेकिन आप सेंधा नमक या आप कोई फलार वगैरह बनाकर जैसे कि कूटू का या ये सब नहीं खाना है आपको।
और शालिग्राम जी को भी भोग लगाना होता है। और कथा जब शाम को आप करेंगे तो आपको उस टाइम पर ही खाना वाना अपना जो पकवान है वो बना कर रख लें, उसको भगवान श्री हरि को भोग लगाना होता है। कहीं जाना है आपको तो मजबूरी है तो आप सुबह में दिन में ये कर सकती हैं। इस व्रत का उद्यापन जरूर करना चाहिए। सभी व्रतों का उद्यापन होता है। एकादशी का व्रत और पूर्णिमा का व्रत, ये दोनों व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, बहुत ही असीम कृपा देने वाले होते हैं भगवान श्री हरि के। तो अगर एकादशी का व्रत होता है तो उसमें दूसरे दिन पारायण होता है इसका द्वादशी को, लेकिन पूर्णमासी के उसी दिन पारण करना होता है शाम को। तो आप स्थान को साफ कर लें, जहाँ भी आप चौकी लगाएंगे गंगा जल डालें थोड़ा सा और स्वच्छ करें, चौकी बनाएं। जैसे चौक पूरते हैं, मैंने अपने चैनल पर चौक पूरने की वीडियो डाली हुई है। फिर इस पर चौकी रखें, चौकी पर पीला लाल कपड़ा बिछा दें और केले के पत्तों से चौकी को चारों ओर से बांधकर मंडप तैयार करें। अगर आपके पास केले के पत्ते नहीं हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो आम के पत्ते, केले के पत्ते, हम तो बचपन में देखते थे आम के पत्तों को कलावे में बांधकर दरवाज़ों पर भी बांधा जाता था। ये भगवान का श्रृंगार होता है, उनको बुलाने की सजावट होती है। आप घर में गमले में केले का पौधे लगा सकते हैं। अगर आपको अनुष्ठान लिया है आपने संकल्प कि मैं एक एक वर्ष तक पूजा करूंगी, मैं सत्यनारायण की कथा करूंगी, तो आप उस गमले को चौकी के पास रख लें। जब पूजा हो जाए तो उसको फिर यथा उसी स्थान पर रख दें। और आप फिर चौकी बिछाने के बाद आप सालूग्राम शालीग्राम जी और लड्डू गोपाल जी, भगवान श्री हरि की फ़ोटो प्रतिमा, ये सब वहाँ पर लगा लें, कलश स्थापना कर लें, पंचोपचार और षोडशोपचार से पूजा करें। मैं आपको वैसे बता रही हूँ जैसे मैं करती हूँ। काफ़ी दिनों से मैं सत्यनारायण भगवान की कथा करती हूँ, पूजा व्रत कर रही हूँ, तो मैं आपको उसी तरह से बता रही हूँ जैसे मैं करती हूँ। आप वैसे तो आपको घर में पुरोहित जी को बुलाकर ही ये कथा करानी चाहिए, ब्राह्मण को बुलाकर ही, लेकिन अगर आप ऐसी जगह रहते हैं कि पंडित को नहीं बुला पा रहे हैं या आपकी सामर्थ्य नहीं है, तो आप स्वयं कर लें इसको, आप स्वयं भी इसको कर सकते हैं। इसमें चंद्र भगवान की भी पूजा करनी चाहिए और फिर व्रत का पारण करना चाहिए। रात को आप चंद्र भगवान को अर्घ दें, उसके बाद ही आपको व्रत का पारण करना होता है। चंद्रदेव के दर्शन ना होने पर आप थाली में जल में चांदी का सिक्का रख लें, थाली में जल लेकर उसमें कच्चा दूध डालें और आप इस तरह से विधि व्रत पूजन कर कर चंद्रदेव भगवान का आवाहन करें और सफ़ेद पुष्प, चावल, चंदन, धूप, दीप पूजन करके उनको अर्घ दे दें। माँ लक्ष्मी की असीम कृपा पान मिलती है अगर आप धन धान्य वैभव के साथ इसको पूजन करते हैं। आपकी जो भी सामर्थ्य है, आपके पास जितना भी है, ज़रूरी नहीं कि आप ज़्यादा करें, लेकिन आपकी जो सामर्थ्य है तो आपको इस व्रत से धन धान्य वैभव यक्ष मान लाभ प्राण।
प्रतिष्ठा, संतान, पुत्र, पौत्री, ऐश्वर्य सभी कुछ प्रदान करने वाला व्रत है ये। सब बहुत बड़ा व्रत है ये और काफ़ी प्राचीन समय से इस व्रत को सब लोग करते आ रहे हैं। तो ये व्रत करना चाहिए। अगर आपका चंद्रमा कमज़ोर है तो आपको ज़रूर करना चाहिए। आपको मानसिक कोई टेंशन रहती है, मन परेशान रहता है, दिमाग टेंशन में रहता है, तो आपको पूर्णमासी का व्रत ज़रूर करना चाहिए। शरद पूर्णिमा वाले दिन आप लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे धन की प्राप्ति के लिए, संतान की प्राप्ति के लिए और माँ लक्ष्मी की प्रसन्नता के लिए। इस दिन कार्तिक स्नान भी शुरू हो जाता है। तो हमें ये जो सत्यनारायण भगवान का जो व्रत होता है, हम या तो माघ के महीने में स्टार्ट करें या हम कार्तिक के महीने में। कई लोग पूछते हैं कि हमें ये व्रत कब शुरू करना है, तो माघ स्नान किया जाता है और कार्तिक स्नान किया जाता है। तो आप या तो माघ महीने में करें या फिर आप कार्तिक के महीने शरद पूर्णिमा से इस व्रत का संकल्प लें। ये दोनों महीने ही बहुत अच्छे होते हैं। तो आपको इस दिन लक्ष्मी जी की स्तोत्र, स्तवन और चालीसा पढ़ना चाहिए। इन सब का पाठ बहुत फलदायी होता है। शरद पूर्णिमा के दिन इंद्र भगवान का भी पूजन करना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए कि हे भगवान, आपने आपकी वर्षा से हमें जो प्रकृति में वनस्पतियाँ मिल रही हैं, औषधियाँ मिल रही हैं, अनाज मिल रहा है, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमें हमारी संपन्नता प्रदान करें और इसी तरह से हमसे प्रसन्न बने रहें। शरद पूर्णिमा के दिन जो कार्तिक मास स्नान भी प्रारंभ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और आपको जब कार्तिक स्नान करना होता है तो साल में दो बार करना, मतलब लाइफ में दो ज़रूर करना चाहिए जोड़ा। वैसे आप कितना भी कर सकते हैं, लेकिन दो बार महीने में ज़रूर आपको साल में नहाना है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप सफ़ेद वस्तुओं का दान करना चाहिए और आप उस दिन सीधा निकाल सकते हैं। उसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। इससे आप चाहें तो दूध, चावल, चीनी, आटा, आपके पास चांदी की हैसियत है चांदी, जो भी आपके पास है हैसियत, मैंने गलत शब्द बोला, जो भी आपकी सामर्थ्य है उसके अनुसार आप उस पर दक्षिणा रखकर और जल फेर कर आप किसी को भी दान दे सकते हैं। लेकिन रात के समय आपको ये दान नहीं देना होगा, आपको रात होने से पहले ही ये दान देना चाहिए। पूर्णमासी को या सात शुक्रवार को या सोमवार को आपको अगर सफ़ेद वस्तुओं का दान देते हैं तो आपके विवाह के योग बन जाते हैं, जल्दी शादी हो जाती है टाइम से। अगर आपके विवाह में रुकावट आ रही है, रिश्ता नहीं हो पा रहा है, तो आप सोमवार, शुक्रवार या पूर्णमासी के दिन सफ़ेद चीज़ों का दान करते हैं सात बार, सात दिन तक, तो आपको विवाह का योग बन जाता है। पूर्णिमा के दिन जल में गंगा जल डालकर अगर आप स्नान करते हैं तो आपको गंगा जी स्नान का भी पुण्य मिलता है। और पारण से पहले आप दान करें तो अगले दिन ना करें। जैसे हम एकादशी में तो द्वादशी को करते हैं, लेकिन इसमें आपको उसी दिन करना होता है, द्वादशी को नहीं करना होता है। तो मैं आपको पूजन करके दिखा रही हूँ, आप देख सकते हैं, और मैं आपको विधि बता रही हूँ कि आपको कैसे संकल्प लेना है, क्या खाना है, किस तरह से उद्यापन करना है।
अगर आपको पीरियड आ जाता है और आपने व्रत का संकल्प लिया है कि हम एक साल तक रहेंगे या पच्चीस रहेंगे तो आपको व्रत नहीं छोड़ना होता है। पूजा आप किसी से भी करवा सकते हैं। अगर आपको घर में कोई पूजा करने वाला नहीं है तो आप मानसिक पूजा कर लें, मानसिक अर्घ दे दें, लेकिन आप व्रत नहीं छोड़ें। आपको गिनती के व्रत करने होते हैं, जैसे वैभव लक्ष्मी के छोड़ देते हैं, पूर्णमासी के व्रत और एकादशी के व्रत को इस तरह से नहीं छोड़ा जाता है। इस व्रत में दिन में सेंधा नमक भी नहीं खाया जाता है। किसी की कुंडली में चाँद कमज़ोर है तो उसको ये व्रत ज़रूर करना चाहिए और अगर किसी के बच्चों पर है तो माँ को ज़रूर करना चाहिए। उस माँ के व्रत से भी बच्चे को पूरा फल मिलता है। आपको पीले वस्त्र धारण करने चाहिए। अगर आप शरद पूर्णिमा का व्रत करते हैं तो आप सफ़ेद वस्त्र धारण करें। अगर आप पूरे साल पीले का व्रत करते हैं तो आपको फिर पीले वस्त्र ही पहनने चाहिए। और बच्चों को अगर आप चाहें, अगर अपने बच्चे के लिए व्रत रख रहे हैं उस दिन, बच्चों को चंद्र कमज़ोर बताया है तो आप बच्चों को भी उस दिन पीले वस्त्र पहना दें। और अगर आप अपने संतान प्राप्ति के लिए पुत्र की दीर्घायु के संतान की दीर्घायु के लिए व्रत कर रही हैं तो भी आपको शरद पूर्णिमा की पूरी विधि विधान से व्रत करना होता है। और बारह महीने वाली पूर्णिमा के अलग अलग कुछ लोग अलग अलग तरीके से करते हैं, उसकी वीडियो मैं आपको बताऊँगी, क्योंकि मैं तीन चार तरीके से पूर्णिमा के पूजा व्रत कर चुकी हूँ। तो अगर आप ना भी चाहें, व्रत करना भी ना चाहें तो आप सत्यनारायण भगवान की कथा कर लें और फिर उसके बाद आप किसी ब्राह्मण को जिमा दें तो आप, आपको पूर्ण फल की प्राप्ति मिलती है। आपके बच्चे का जन्मदिन है, आपकी शादी की एनिवर्सरी है, तब भी आप सत्यनारायण भगवान की कथा कर सकते हैं, आपको बहुत पुण्य की प्राप्त फल की प्राप्ति होगी, आपको लक्ष्मी की भी प्राप्ति होगी। और आपको क्या करना है कि इस, कुछ लोग ना सिर्फ शरद पूर्णिमा को ही व्रत करते हैं और सफ़ेद दूध से बनी मिठाई, लड्डू और ये सब चढ़ाते हैं। तो आपको उस दिन अपने जो चंद्रदेव की और लक्ष्मी जी की तो पूजा करनी ही है, बाकी ना कर सकें तो इस तरह से ज़रूर कर लें जैसे मैं आपको बता रही हूँ। और आपको मानसिक मैंने बताया प्रॉब्लम रहती है तो उस बीमारी को दूर करने, रोग को दूर करने के लिए भी, सांसारिक कष्टों से दूर रहने के लिए भी आपको ये एकलौता ऐसा व्रत है कि भगवान श्री हरि को प्रसन्न करने वाला, कि आपकी सभी मनोकामनाएं ये पूरी करेगा। तो इस तरह से आप इस व्रत को ज़रूर करें। और सत्यनारायण भगवान के व्रत में आपको किस तरह से पूजा करनी है और पूजा करने के बाद फिर आपको मैंने आपको बता दिया उद्यापन कैसे करना होता है। माता रानी का श्रृंगार का सामान लें और साड़ी लें, जो भी आपके पास कपड़े हैं आप वो दे दें। और फिर आप अपने सास, ननद जो शादीशुदा है या आप की भांजी हैं, आप इन लोगों को भी दे सकते हैं। नहीं, मंस के रख लें, आपसे वो दूर हैं तो आप कथा कर लें घर में, सामान मंस के रख लें, जब वो आपको मिलें तब आपको दे दें। जोड़े से देने हैं आपको कपड़े और श्रृंगार का सामान देना है, उस पर आप कुछ दक्षिणा रखें। आपको चांदी की उस दिन सिक्का दे दें, चांदी की मूर्ति दे दें लक्ष्मी जी की या विष्णु भगवान की, नहीं तो चांदी का सिक्का दे दें, नहीं तो फिर आपकी इतनी सामर्थ्य नहीं है तो आप ऐसे वस्त्र आदि दे सकते हैं।
और श्रृंगार का सामान। तो इस तरह से आपको पूर्णमासी का उद्यापन करना होगा। हवन करें, पूजा करें, फिर हवन करें, आरती करें, भोग लगाएँ और उस चंदा को अर्घ दें और फिर खाएँ। अगर आप व्रत नहीं लेते हैं तो खाली सत्यनारायण भगवान की कथा करें, आरती पूजा के बाद आप खाना खा सकते हैं। आप अपना भोजन सबको कराएँ परिवार में और आप खुद भी कर सकते हैं। अगर आप व्रत रखते हैं तो आपको चंदा को अर्घ देना होता है। तो आप सत्यनारायण भगवान का व्रत पूजा कोई भी कर सकता है, इसमें ये नहीं है। और आप ना भी व्रत करें, आप साल में हर पूर्णमासी को कथा कर लें और भगवान आए, भगवान को आप लड्डू गोपाल हैं आपके पास तो लड्डू गोपाल की पूजा करें, आपके पास शालिग्राम जी हैं तो आप शालिग्राम जी की पूजा करें। तो इस दिन से आपको और इसका नाम है सत्यनारायण भगवान का व्रत, यानी कि आपको सत्य बोलना चाहिए, सत्य के रास्ते पर ही रहना चाहिए, कम से कम व्रत वाले दिन तो। हम लोग क्या करते हैं, सुबह को व्रत करते हैं, पूजा करते हैं, स्नान करते हैं, पाठ करते हैं और शाम को फिर वही झूठ, निंदा और पाप, ईर्ष्या, ये सब फरेब, ये सब शुरू हो जाता है हमारा। तो कम से कम व्रत वाले दिन ऐसा नहीं करना चाहिए, नहीं तो हमें व्रत के फल की प्राप्ति नहीं होती है। और आपको चंद्र देवता को जो अर्घ देना होता है वो आपको तांबे का बर्तन नहीं लेना है, आप किसी और धातु का ले सकते हैं क्योंकि उसमें दूध डालना होता है और तांबे के बर्तन में दूध डालकर नहीं रखा जाता है, वो फिर विष बन जाता है। तो इस तरह से मैं आपको दिखाई ही कि ये जो मैं सामान संकल्प जो लिया था उद्यापन का, तो मैं वो कर रही हूँ। मैंने कथा करूँगी और कथा पूजा पाठ सब हवन सब के बाद ये सारा सामान इसमें जोड़ा है, श्रृंगार का सामान है, दक्षिणा है और चांदी की गणेश जी लक्ष्मी जी की एक छोटी सी तस्वीर है। तो आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार कुछ भी दे सकते हैं, लेकिन आपको लक्ष्मी जी के लिए वस्त्र देने हैं। ये पीले रंग की साड़ी है, इसमें नीला बॉर्डर ऐसे दिख रहा है, लेकिन ये पीले रंग की साड़ी है। तो इस तरह से आप पीली साड़ी दें, पीले वस्त्र दें, सफ़ेद वस्त्र दें, या फिर आप लक्ष्मी जी के लिए लाल वस्त्र दे सकते हैं और विष्णु भगवान श्री हरि के लिए आप पीले कपड़े दे सकते हैं। तो आप ये या तो ब्राह्मण बुला रहे हैं तो आप ब्राह्मण पंडित पंडितानी को जिमादन को बुलाकर पूजा पाठ कराने के बाद, नहीं तो आप अपने परिवार में सास ससुर नंद नंदोई भांजे भांजी इनको भी दे सकते हैं, या फिर आपके आप किसी मंदिर में दे के आ सकते हैं, आप किसी और ब्राह्मण को भी दे सकते हैं, उससे भी आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि आपको किस तरह से व्रत करना है और कैसे उद्यापन करना है और दिन में क्या खाना है, ये सब मैंने आपको वीडियो में बता दिया है। आई होप कि आपको वीडियो हेल्पफुल लगेगी। आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए मैं लाती रहूँगी पूरे कार्तिक के महीने। तो टिल then bye bye, जय माता दी, जय श्री कृष्ण, राधे राधे।